आप सभी का न्यूज़ेटीन मदिप्रदेच 36 गर देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हूँ अपर ना मौज़म और हमारा चुनाव एक्स्पेस का सफर आज कहां पहुंच गया है आज पहुंच गया है राजधानी भोपाल भोपाल का क्या है हाल ये बताएगी भोपाल की जन नजर अरुन श्रिवास्तव पर अपनी वरोसा दिखाया है चुनावी मैदार में टक कर बीजेपी वर्सिस कॉंग्रेस की है 35 साल से जो बीजेपी का गड़ है आखिरकार कैसे वहां पर कॉंग्रेस करी चुनौती दे रही है ये जानेंगे हम और साथ ही हम जानेंगे भोप की जनता का और हमारे साथ कौन को मेहमान जुड़े हुए पोडियम पर उनका परिचे आपसे करवा देते हैं वरिष्ट पत्र का दिनेश रिगम त्यागी जी है जोड़ा तालिया स्वागत की जी हमारे साथ यश्भारतिय जी है राश्ची प्रवक्ता है समाजादी जोड़ा तालिया हो जाए हमारे साथ डॉट्टर हितेश वाचवी जी रहा पर जुड़े हुए है जोड़ा तालिया हो जाए और साथ कुनाल चौद्री जी है सब ग्लुकॉंडी पीकर आयांच सब ग्लुकॉंडी पीकर आया इसका मतलवाज ठीक है तो आपके अगर इजासत हो तो मैं अच्छा की शुरुआत कर लूँ जी थाइंक यू सो मज टॉक्टर साब प्रधान मंत्री का रोट शो हुआ सब भी ने देखा बीजेपी कारेकर पागदगद हुए तस्वीरे खूब सोचल मीडिया पर फैली 35 साल से जो बीजेपी का गड़ है क्या ये सीड भी बीजेपी मोधी माजिक के भरोसे है देखे आप चाहे कितना भी पूछें लेकिन ये पूरा चुनाओ ही मोधी जी को तीसरे मेंडेट का है चाहे हम देश की कोई भी कॉंसिटवेंसी लें क्यों है क्योंकि मोधी जी की ग फिर जहां एक और कॉंग्रेस पर्सनल लौ की बात करती है मुस्लिम पर्सनल लौ को ताकतवर बनाएंगे या जो भी है वही पर हमने डंके की चोट पे कहा है एक देश एक कानून हम यू सी सी की वकालत करते हैं तो ये देश के युवा और देश के लोग ठक गए हैं ये ड हम दिर नहीं प करते हैं तो मैं का जिंको भारत के लोग पसंद नहीं करते हैं तो यह सारा मंडेट धीर दिरे आप देखेंगे और बाकी काम राहुल जी ने कर दिया आप आप सोचिये जहां मोदीदी जी एक और बोल रहे हैं इत्यू celular बनाएं मेरें अधिक आपकी ले लूँगा और राम की सब्वत्ति लेकर रहीम को दे दूंगा एक नया नारा आ गया तो कौन राम अपनी संपत्ति देगा कि आप रहीम को दे दो तो मुझे लगता है कि यह तो हमारा आदे से ज़्यादा काम तो राहुल विय करें दे रहे हैं कुनाल चौदी जी बता दीजे वो तो कह रहे हैं कि आधसादा काम तो राहूल भाया कर रहे हैं बिल्कुल राहूल गांदी जी बहुत काम कर रहा है इस देश के मूल मुद्दों पे पांच नयाए 25 गैरेंटियों के साथ जो कर रहा है आज वोट प्रतिशत देखो महिलाओं ने क्या इस्थिती करिये इनकी और क्या इस्थिती कर रहा है मूल मुद्दों पे कि दो करोड रोजगार का क्या हूँ अभी मोधी जी की गैरेंटी पर ही चुना हो रहा है 2700 रुपे कुंटल का गेहूं का किसान डून रहा है 3100 रुपे कुंटल का धान बाला गून रहा है बेहने डून रही है कि साड़े 400 रुपे में गैस की टंकी की गैरेंटियों भी 2023 में ही लेके गहते ते उसका क्या हुआ तीन हजार से शुरू करके 10,000 तक करने वाले ते उसका क्या हुआ बेरुजगार युवा डूड़ रहा है उसका क्या हुआ मूल मुद्दों से कैसे हिंदू मुसल्मान इसके लाव कुछ नहीं आएगा ये समझ ले जनता समझ चुकी है और जो ग्यारेंटी है जूट की दीती और जो कहीं न कई चार सो गेश की टंकी पर डायन केते थे बारा सो पर विकास के रहे चार सतर पेट्रोल था जब एक सो तिर्तालिस डॉलर क्रूड आईल था अज सतर डॉलर क्रूड आईल के ऊपर कहीं न कई है 110 बेच रहे तो जनता सब समझ रहे हैं कि किसकी गारेंटी क्या है क्या दी पांच लाक करोड कर्जा पहुंचा दिया और हालत क्या है आज इस्तिति परिस्तितिया देश के अंदर विष्व के अंदर आप कर्ज़िदार होते जारों इसे क्या ë हमने कहार पर साल का देंगे श्रमिकों को नीय है देंगे जातीगत आर्थिक सार उसको करवाएंगे जन्गंडा और इधर की बाते उधर की बाते किस गोष्टना पत्र में क्या लिखाए पड़े तो सही ठीके आउंगे आपके बाद सर्मन अंगिले जी वर्ष्ट पत्रकार हैं सर अगर मैं आपका स्वागत करने में रह गई हूं तो सब माफी उसके लिए कि मिज सर्थ शोड हो रहा है देखिए अपरणा जी यह जो चुनाव है यह पिछले चुनाव की तुलना में एकदम अलग होता जा रहा है और मुद्द्य की बात कोई नहीं कर रहा है अपने घुशना पत्र की बात कोई भी राजनेतिक दल नहीं कर रहा है और जिस तरह से जो तो आपको अपने दस साल का कारकाल बताना चाहिए उनको बचना चाहिए लेकिन प्रधानमंत्री नरेंदर मोधी जी भी पढ़ की गरिमा के अनकूल ब्यान बाजी नहीं करतें, वो थोड़ा सा उनको संयम बरतना चाहिए, क्योंकि जो देश का प्रधानमंत्री होता है, वो नेतिक बात करता है, वो देश भी आप ही बात करता, देश को जोडने की ब करता लोगों के कल्यार की बात करता अपना विजन बताते ना कि आप इस तरह की बात करें जो कि किसी धर्मatto को टार्गेट कर रही हो या किसी जाती को टार्गेट कर रही हो या कुछ ऐसा कोई बिस हैब रखें जो की model code of conduct का उलंगन हो इससे उनको भी बचना चाहिए लेकिन अभी भी पांच फेज का बक्त है राजनितिक दलों के नेताओं को पार्टी के अध्यक्षों को मानी जेपी नड़ा जी को खरगे जी को सोचना चाहिए कि हमको ECI notice दे रहा तो हम किस और अपने नेताओं को जो candidate की खूबिया नहीं बता रहे है यह बात बिलकुर सही है कि भारती जंता पार्टी पूरे तरीके से मानी नरेंद मोधी जी का जो ब्रेंड जो ब्रांड है उनके भरोसे उनकी credibility के भरोसे हैं और जो नरेटिव सेट किया गया था 22 जनवरी 2024 में जो राम लेला का प्रांट प हैनत नहीं कर रहे हैं जितना कॉंग्रेस को मीदबार कर रहे हैं और दूसरा खेमा सोच रहा है कि वह तो दावाई 400 पार का कर रहा है इसलिए वह भी बाहर नहीं निकल रहा यह वज़ा है या मदाताव में कोई निराशा है या उतने वह जागरू करने में उन्हें नाकाम रहा है चुनाव आयो क्या वज़ा रहेगी जो स्लो वोटिंग ट्रेंड हमने देखा जी बिलकुल आप ठीक कह रही है इस बार 14-19 की तुल्ला में बोटिंग बहुत कम हो रही है मुझे लगता है कि महिलाएं कम बोट कर रही है विधान सवा महिलाओं ने जादा बोट किया था इस बार लगता है लाडली जो बहना योजना का असर था कम हो रहा है यूथ बहुत बड़ चलके हिस्सा ले रहा था मुझे लग रहा है यूथ कम बोट कर रहा है दोनों तरह की बात हैं जो आपने बताइए एक तो भाजपा बाले ये समझ रहे हैं कि हम तो जीत ही रहे हैं पार्टी जीती रही है अच्छी तरह मजार्टी में पारें रही है हमारा बौर सो यह होसकती है दूसरी बजे बहुत हो सकती है कि भाज़िश्पाने बड़ी नयुद को अपनी नीद्राद्र के है यहां तक कांघ्रेस का सवाल है कांघ्रेस में भी भंगदर साकाइव्स जारे नहीं है इसकारण इंमें उतसायعم होसकता है तो बोटिंग कम होने कई कारण हो सकते हैं इसमें कौन जीते जाएगा कौन हार जाएगा कम बोटिंग किसके फायदे में जाएगी किसके नुकसान में जाएगी ये कहना कठिन है याज भारतिय जी मुद्दो की बात पर आ जाते हैं यहाँ पर मुद्दो की बात यह है कि जहां दावे अपने अपने थे उन से भटकते भटकते राहुल गांधी का बयान देख लो फिर मंगा सुत्र विरासट टैक्स की बात देख लो क्यूं आखिरकार ये लोकसभा की लड करी कि हम हर पोलिंग बूत पे 370 बढ़ाएंगे आज ही भारतियंता पार्टी के प्रदेश अद्यक जी ने प्रेस वारता करी है और उसमें तमाम दिक्कते बता दी कि वोटिंग प्रतिशत क्यों कम हो रहा है उसमें शादी का भी बहाना बता दिया उसमें मौसम का भी बहा आने से आप कामियाब नहीं है दूसरी बात चोटे दिल के लोग है इनका दिल बहुत चोटा है यह देने वाले लोग ने चीनने वाले लोग है मंगल सूतर का भाव क्या है आज कितनी महला है मंगल सूतर पहन पा रही है यह सवाल उनसे पूछे ना जंता से जाकर अभी वर कि रक्षा करता है उसको भी संविधा पर 4.5 साल का कर दिया उसको भी कच्ची नौकरी पर ले आए यह भॉपाल राजदानी है यह बदनाम हुआ व्यापम के नाम से पूरे देश में तीन तीन बार प्रवेश परिक्षा का नाम बदल दिया लेकिन इस्तिति वहीं के वहीं है वही गपले हैं वही ब्रस्टा चार है यही वोपाल है बी आटीस कोरीडोर बनाया बंद किया साड़े तीन सो करोड रुपे का हुआ आलोग शर्मा जी महापौर है इनी के रहते हुए होशंगाबाद रोट पर साइकल ट्रेक बनाया गया उन्होंने खुद गाटन नहीं कि करोड़ो रुपे बरबाद हुए वह किसकी सहली पर जाएंगे दो बार विदान सभा चुनाओ लड़ चुके आलोग शर्मा जी दौनों बार जनता ने ठुकराया एक बार तो भारतियंता पार्टी में विरोध हो गया जब न्यू मार्केट के अंदर उनके दो शिवराज स नाम पे वह सब किसी काम की नहीं है और हो क्या रहा है यह समझाना चारें अपने भारतियंता पार्टी के लोगों को कि देखो बले यह एक्सपाइरी डेट है तुम चले जाओगे तो तुम भी एक्सपाइरी हो जाओगे कॉंग्रेस या अन्ने दलों में जाके तो अपनी पीड को समालना चाहे जो भारतियंता पार्टी में जिन्होंने भारतियंता पार्टी बनाई जिका नाम लेने कोशिश कर ले प्रचार नहीं कर रहे हैं तो एसी नाखुशी बहुत सारी तो केवल भारतियन्ता पार्टी की नाखुशी को समालने के लिए यह प्रयाजित कारिक्रम चल रहा है कि दूसरे लोग आ रहे हैं नौक्टर वाजपी जिनको आप 370 प्लस करने के लिए लेकर आये थे उनको यश् कोई बात नहीं लेकिन हम कमजोर नहीं है तो इसलिए रिस्पेक्ट यू मेरे पास तो पूरे पन्नी पन्ने लेकिन यह एजेंडा किस ने बदला लेकिन आपने भी बहुत अच्छे से जानती है ख्याति नाम पत्रकार है यह एजेंडा रहूल गांदी नहीं खुदी बदल मतलब यह आ जाएंगे तो यह जातिगत फाइनेशल आडिट करेंगे और उसके बाद क्या करेंगे उसके बाद वो यह कहते हैं कि मैं दस परसेंट जितने भी हैं जैन साब है अगरवाल साब है जिन्होंने खुब पैसा एकटा कर रहा उनसे पैसा लूँगा और यह हैं कि मुझे यह बहुत पसंद है कि 55% पिताजी का जो संपत्ती है वो सरकार ले लेगी तो मतलब 20 एकड़ का मेरा बिचारा किसान है तो उसके बच्चों को 10 एकड़ जो है वो सोनिया जी के बच्चों को चला जाएगा यह कौन सा लौजिक हुआ बे सोनिया जी के बच्च आता हूँ जो हमने यहाँ पर सरकार लीती तो नैशनल हाईवेज केवल 92 क्यलो मिटर से कानी इमेजन दीस दिन आपनी यूनिट के पुराने लोगों से पूछेएगा फोर्लेन नैशनल हाईवेज 92 किलो मिटर से और आज 4432 क्यलो मिटर ने तो यह हमारा काम है जब हमने सरक का बड़ा भारी एजेंडा है लेकिन उस पर राहूल गांदी फेल होते हैं उनके पास केंडिडेट नहीं है बोपाल का केंडिडेट कोई पहचानता नहीं है कौन है कारेकरता भूत पर नहीं है लाट नहीं है एक बड़ा इंट्रस्टिंग आपको दे रहा हूं दस सेकेंड में आप Camper देखिए हमारी स्टारण पुणिया ने सनया जी और कहां से लड़ेंगे चुनाओ जब आप उर्में बात कर रहें ये भी तहनी है ठीक है अवनीज मुनिला जी भी यहां पर हमारे साथ जुड़े हुए अवनीजी डिवेट में जुड़तर अक्सर हम पर सर खड़े हो जाए कुरसी छोड़नी पड़ेगी कुरसी का मोग क्यो लोगों ने टिकेट वापस किये हैं कई एक बड़े खलाडी एक बड़े जो फिल्म अभीनीता भी थे वह उनने टिकेट वापस की भाजपा के किसी भी कॉंग्रेस के प्रित्याशन ने टिकेट वापस नहीं किया और हम तो यह देख रहे हैं टिकेट लेने के बाद पार्टी बदल दी रोने सर, बॉक्सर वेंदर की बाइब देख रहे हैं, जो चार सो पार, चार सो पार का नारा लगा रहे थे, जैसे ऐसे दो चरण के मतदान हुए हैं, अब इनके भाशन बदलते जारे, अब ये कह रहे हैं, अगर कॉंगेस जीत सरकार काल में, दस साल में चोहतर हैर पहुंच गया, उन्होंने चीना है, माँ बेटियों के जो मंगल सूत का सोना है, आज की तारिक में गरीब आदमी मंगल सूत नहीं दे सकता है, क्योंकि चोहतर जार रोपे, वो भी आप बनाऊंगे, पांच ग्राम का बनता है, महला कहा सिलाएगा चालीस यार, जबकि यहां पर चालीस रुपे प्रतिस दिन आए है, लगोई 20 प्रतिशत लोगों की, यह मैं नहीं कह रहा, यह खुद मोदी सरकार कहां कड़ा कह रहा है, चीक है, आपकी बास आ रहे हैं, जी, आगे आईए, जी, मेरा एक विनमता पुरवक सभा आपकार है, जो जूट की परची भाजपा कारयाले से मिलती है, तो उसे पबलिक के बीच में जाके परोसने का काम न करें, यह हमेशा यह TV चैनल पर बैठेंगे, तो रोजगार, रोजगार के बिना आत्म, रोजगार के बिना जो युवा आत्मात्या कर रहा है, उसके बात नहीं करेंगे, सम्मान के बिना रोज दिनों दिन अत्याचार और महिलाओं के उपर, उस अत्याचार पर बात नहीं करेंगे, मध्य प्रदेस की बात करूं, तो मध्य प्रदेस में एक तो भरतिया नहीं निकलती, और गिनी चुनी भरतिया निकलती, चाए पटवारी ह नर्सिंग कहो या पुलिस कहो उसका सरकार की स्टेटीजी होती है इसको केस में उलजा दो ताकि यह यूबा आत्म हत्या करने पर मजबूर हो इस बिसे पर बात नहीं करेंगे अगर हम यूबा अपने हक के लिए सरक पर भी लड़ने जाएं तो लाठियां दंडे और जेल मठ सूत्र इसमें उलजाने की कोशिस न करें आज का यूबा समझदार हो गया है इसका जवाब हमें दे के विकास कैसे होगा जब देश का यूबा जो भविस्का निर्मान करने वाला होगा देश कुचाईयों पर ले जाएगा अगर देश का यूबा आगे नहीं बढ़ेगा तो देश विकास कैसे करेगा जातिगत आरक्षण पर बात विनम्रता पुर्वक मैं भी कह रही हूं राहूल गांधी ने भी किया है जी मैंने अब जातिगत आरक्षण की बात मैं यह बहुत है किसी भी जाती का हो यूबा अगर पढ़ा लिखा है तो उसको रुजगार की विवस्था होनी चाहिए तिक है लूगी आपका जवाव यहां से जी मैं अपने कॉंग्रेस के मित्रों से पूछना चाहूंगा आरोप प्रत्यारोप के अलावा आपके पास कुछ है क्या मैं बताता हूं भारतिय जनता पार्टी का विजन क्या है आज आप किसी भी लाभा प्रती की रीती भी होगे पहले पांच लोगार नहीं मिल पारा मिनीबात सुनिया मिरी बास तुनिया और वोग यहां से पोछे भारत के अंदर कितने यूनिकॉन कमपनीज है एक सो से जादा यूनिकॉन इनके लिए रोजगार का मतलब मुँ में लाके खाना देना नहीं है आठ हजार करोर से ज़्यादा की वैलियोशन होती है एक कमपणी की तब जाके वो युनिकॉन कमपणी बनती है रोजगार का मतलब यह नहीं होता कि सिर्फ आपके पास भरतिया आ रही है आपने क्या किया आज आप देख लिजे जो EPFO है इंप्लॉई प्रोविडेंट फॉंट और्गिनाइजेशन उसके आंक्रे देख लिजे अगर आप किसी रोजगार के लिए है नहीं किसी कमपणी में आपकी नौकरी हables उनी तो EPFO का डेटा कैसे बढ़ रहा है यह बात करते है किचानकी आज प्रदानमर्ति किचान संमान निधि मुकमंत्री क्रिसक संबान निदि के द्वरा उनको संमान नित किया जा रहा है अगर आप बात करेंगे प्रधान मंत्री आवास योजना के द्वारा हमारे जितने गरीब भाई बहन है उसको आवास देने का काम किया जा रहा है महिलाओं को ससक्ति करने के लिए 33% महिलाओं को आरक्षन दिया गया इनके पास कोई विजन नहीं है सिर्फ यह आरोप प्रत्यारोप लगाते मैं भी एक युबा हूँ और आज मैं सक्षा मूँ कि मैं 50 लोगों को रोजगार दे सकूँ क्योंकि हम चलिए सिर्फ और रोप्रतियारूप की राजनीति कषा है कुणाल जी बड़ा बड़ी हसी आ रही है कि जिस प्रदेश और देश को बेरोजगारों का प्रजेश बना दिया आज ना तो इनके विज़न दिया एक लाक रुपे साल का जो भी ग्रेजुएट हुआ होगा उसको देंगे और कहीं ना कई उसकी तयारी कराने के लिए देंगे दूसरी चीज हमने सीधा विज़न दिया 30 लाख सरकारी बद खाली पड़े उसे भर दे का काम करेंगे इस्टाट अप के लिए फंड देने का काम करेंगे जो एजुकेशन लोन के लिए पड़ पड़ते हैं 15 माज तक के सारे एजुकेशन लोनों को माफ करने का काम करेंगे हम हमने विजं सीधा इसपास दिया कि युवाओ के लिए क्या करेंगे महिलाओ को हमने ये इन्ने वादा जरूर कर दिया था कि chuyह कर देहिए और उसको खरीदा जाएगा और उसको खरीदा जाएगा जनता विरोधिये और जूटी बाते एक भी बात इनके भाशन में देश के प्रदानमंत्री बनाए रहे हैं आपका वजन समझ क्यों नहीं पा रहे हैं जिस विशह पर किसी नहीं कि उस पर भारती जनता पार्टी काम कर रही है किस विशह पर गेमिंग इंडस्री बहुत दिनो से भारत में वूम कर रही है लेकिन उस विशह पर किसी भी राजनेता किसी भी नेता उने बात नहीं की सिर्व भारती जनता पार्टी ने बात की और अभी उसकी बैठक भी हुई है और मोदी जी ने उस पर निर्णय भी लिया है कि हम बहुत से इंफॉर्मेशनल गेम अच्छा गेम खेलें से देश को बड़ोतरी मिलती है इस पोट्स मेरा सपना है कि मैं एक इस पोट्स प्लेयर बनूं आप आई आप क्या बोलना चाहरा है कि मेरा सवाल कुनाल सर से है कि कुनाल सर कॉंग्रेस पार्टी इतनी हतुसाइथ क्यों हो गई है बहुत पच हाँ अब की बार 400 पार का नारा आत्म बिश्वास में दे रही है जैसे कॉंग्रेस यह अतिया आत्म बिश्वास कहते हैं वहां जीतू पटवारी जी हमारे सीटें जीत पाएंगे आज बड़ी मुश्किल से जीतू पटवारी जी कह पाएं आधी सीटें अगर कॉंग्रेस ने काम किया है तो क्यों नहीं कह पा रहे हैं कि हम 39 की निकल पाया कि वह कह पाएं कि 29 की सीटें वो जीतेंगे जिनका हाथ सबसे लंबा उठाएं उनके पास देखिए नाम मताई पहले हैं मुझाहिद सिद्धिक है मैं भौपाल शहर राजदानी का एक नागरिक हूँ मैं यहाँ पर जित्ते भी हमारे बीजेपी के सातीगाण है और हमारे बीजेपी के नेता जी यहाँ पर हेंगे मैं आष्ट करना चाहूंगा मैंगाई पर बात करें केसानों पर बात करें घेज सिलेंडर बबात करें हिंदू मुस्लीम नहीं चलेगा अब あっ जंता समझदार हो चुकि यह देश कीकि अब हिंदू-मस्लीम जारेगा गाही नीचलेगी तलाग नीचलेगी यह सब उनके जो ढो लोग लेते हैं ये सब निकल चुके हैं अब सिर्फ आप मध्यकी बात करें क्योंकि जिस राजजानी में नरण्ध मोदी जी का रोड़ सो फ्लाप हुआ है यह कहीं न पूरे मत्लाप हो गया यह फ्लाप हो गया अब्लप्व लाप यह यह भुपाल की दनता बता हैं यह यह ब आइटी कंपनी चलाते हो ना जो नेटा जी उसे पूछनू हुआ है देखे एक बड़ी इंट्रेस्टिंग चीज है कि जो युवा कॉंग्रेस में मैंने नहीं देश नहीं उनको राहूल गांदी ने विरोजगार कर रहा कुछ नहीं कर सकता हमारे पास तो हमने जिसे मद्रपिदेश का बताएं तो लगभा 11 लाख ऐसे हुआ हैं जिनको हमने प्रैमरी सिक्टर पे लोन देके और वह बहुत अच्छा सा इंडस्ट्री अपनी सब चला रहे हैं हमारे स्टार्ट अप्स की बात की गई हजारों स्टार्ट अप है वह या कॉंग मेरे से वह नहीं समझेगी चाहे कितनी बार हार जाएं और मेरे मिठ्र हैं मेरे साती मुस्लिम भाई हैं मेरे भाई ट्रिपल तलाग छाती ठोक के खतम किया है स्वागत करोस का हलाला छाती ठोक के खतम किया है आप नहीं कर पाए सक्तर साल नहीं कर पाए तो इसलिए बहनों को संपत्ति देखा दिकार की बात मोदी जी ने करी है तब आपके राहुल गांधी आकर उस संपत्ति के अधिकार को हिंदू अंडिवेड़ेड़ फैमिली की तरफ मोड़े बहुत दुखत बात है यह मरीपूरा संदेश खाली की बात में माध्यप्रदेश की महिलाओं की बा की आये थे और अब टिकेट काड़ दिया वह प्रग्या ठाकर जिन्होंने ऐस संगी की हथ दिया और शिवरा सरकार ने गृफतार किया था वह प्रग्या ठाकर जो में ऐसम बढ़नास में आतंगबात के आपक ना पहले ज़ेए बातारी हैसे विचारत फुटिस था आतंगवादी के आरोपी है आतंगवादी के आरे से आरे से आरे से आप बहुत कर रहे हैं तारिक कर रहे हैं यह पहले आप यह बताईए हम बोपाल की बात कर रहे हैं दूसरी बात रोजगार की बाते हो रही थी बारतियंता पार्टी के साथी बैटे इंसे राजदानी बोपाल का रोजगार का रहे हैं नाम पूछ लिए बोपाल में पता कहा है रोजगार का रहे हैं बंद पड़ा है दूसरी बात कितना परेशान राजदानी बॉपाल के स्टेशनों पर ठोकर आते हैं जब परिक्षा देने आते हैं बॉपाल राजदानी मुन बच्चों के लिए कोई विवस्था नहीं होती किसी भी दिन आप सुवे 5 बे जाके देख लिए जिसन प्रवेश परिक्षा होती है तब पता चलेगा देश में जाती के आदार पर कौन सामाजिक तौर पर पिछड़ा है कौन आर्थिक तौर पर पिछड़ा है आज देश में दस से पंदरा प्रतिशत लोग्रको सामान ने कहा जाता था नॉर्मल का जाता यह उन्हाद क्योंकि उनोंने जैपुर कोड में मनु माहराज को स्थापिद किया है बाबा साहब को स्थापित करने में इनको शर्म आती है सम्विदान मदलना चाहते हैं यह तो बुफ्त का भाशन दे रहे हैं देखिए यह लोग हाकीकत बात इनों जातिकत जंगरना क्यों कर नहीं पता है आपको राउल गांदी ने फिर अगें क्या का इंदी कर तुन उन्होंने का मैं जाति करोड़ रुपए बोरे से निकले हैं मुख्यमंतरी निवास के अधिकारी होगे 200 करोड़ कैश निकला है तेरा सो करोड़ रुपए वल्लब भवन से लूट का अड़्डा बनाकर फस्ट फैमिली तक गया है पहले परिवार केस चल रहा है उसका यह इतने भ्रस सिटम लोग कई एक में बागी लोगों आऊंगी जब के बास ठीक है एक मिनट एक मिनट एक मिनट पीछे से हाथ जी तो मैं बीजेपी के प्रवक्ताइस से पस यह पूछना चाहरा हूं कि आंटीन एटीन आइन से जो है बीजेपी की सीट रही है लोग सवा भॉपाल में आप हर बार अ आपके क्या सांसत प्रत्यासी योगी नहीं होते हैं क्या वस मेरा आपसे ये सवाल है मैं यह क्या नहीं चाहता हूं कि हवेली जोपड़ी सबका मुकदर फूट जाएगा अगर ये साथ हिंदू मुसलमानों का छूट जाएगा दूआ कीजिए इनमें प्यार के रिष्टे रहें कायम ये रिष्टा तूट जाएगा तो भारत तूट जाएगा आज क्या आवर्शकता पड़ गई कि देश के सरवोच नेता को हिंदू मुसलमान की पिछपे आकर के खेलना पड़ रहा है क्य सब्सक्राइब बीजेपी सरकार ने सुडेंट थी सेविश्टी सीन लिए देखा जाए तो इतने सकेंस हो सके हैं व्यापम गोटाला हुआ नर्सिंग गोटाला हुआ पटवाली सकेंव हुआ पेपल लीख हुए भरती गोटाला हुआ फोलेश गोटाला हुआ तूट का है कि उन्ते भावस्चे का क्या हाल होने वाला है देखे जो पढ़ेगा वह आगे बढ़ेगा बहुत सीधी बात है जब हमको सरकार मिली थी तो भाई को बताना कि हमारे पांच मेडिकल कॉलेज थे आज 30 मेडिकल कॉलेज हैं तो भाईया पढ़ो ना तब हमारी 600 सीटे थी आज 30,000 सीटे देश में हैं तो आप इस इसको समझो एक लाग से उपर डॉक्टर की सीटे हैं हर जिले में इंजरी कॉलेज मेडिकल कॉलेज और उसके बाद एग्रिकल्चर कॉलेज बन अब ये कॉंग्रेस के बच्चे नहीं पढ़ेंगे तो हम क्या करें ये राउल ये अभी एक नौजवान ने आपका शो देखके मुझे बेजा कि या हाई कोट के आदेर पर भी गरीब सवर्णों को मिली न्युक्ती डायर की रिट अपील किसदर सरकार ने इस पस थे युवाओं के साथ जो धोका यो बेरोजगारों का प्रदेश मद्य प्रदेश को जि प्रचार करने में बुलाओं दोनों को कहां गाया इनको कि केसे सांसाद होना चीह जिनको देखा ही नहीं है इस पस थे इस बार कॉंग्रेस का इतना महच्पूर्ण सांसाद बनेगा और पूरी ताकत के साथ जनता मौपाल में देख एक वोट एक नोट मांग रहे हैं पत्याशी बदलने के अवशक्ता क्यों बढ़ती है देखी ये तो एक पार्टी का अपना आंत्रिक मामला है कि वो किसको चुनाव में उतारें किसको नहीं उतारें एकने बास सही है कि जो मौझूदा सांसद रहते हैं उनको अपने 5 साल का पूरा जो उनका कारकाल है उसके ब मुझण smarter जणता का अधिकार है लेकिन ये फी पार्टी का अधिकार है कि वह अपने कhesको टिकेट दे किसको ना दे लेकिन जहां तक जो आपने एक बोट और क्या बताया आप नमें जो आरुन स्रीडिकास्टव जी जी जो मीदवाजिन की में प्रम जिक अप चर्चा कर रह सूत्र के माध्यम से मानि नरेंद मोदी जी ने नरेटिव चैट करने की कोशिस की है सेम पत्रोधार की बात से तो यह चुनाव जो होता है ना पुई इन मुद्धों पर होता एक कोई कैनिट विकास के नाम पर यहां पर पिछले 40 साल से भारती जन्ता पार्टी का सांसा दे 28 के बाद कोई रोजगार का विवसाई नहीं है और यहां पर जो दिया है बीएचियल आदंदी नेरु जी की देन ता उसके बाद जितने भी सांसा दाय सर्फ भष्टाचार के नाम पर काम करा बदल लगा है और यहां की प्रिग्या सिंग ठाकूर का ठिकेट क्यों कचा पूछना चाहता हूं भाई साब से उनको बता है देखिए भारती जन्ता पार्टी एक साल पेले मद्द प्रदेश में सीको कमाव योजना लेकर आई थी उसमें यूओ को क्या सिखा रहे थे टाय कि मेरको तो लगता है मैंडम कई ना कई आरक्षन खतम करना चाहिए क्यों क्योंकि मैंडम यहां पर ब्रामन लोग लिए कोई सुविदा नहीं है हम लोग अगर जाए किसी भी उसमें बात करने तो किता आप तो सामाने आप हो ही नहीं तो हम बेर वोट किसको दें पहली चीज इनसे यह है दूसी जीज यूवा इतना परसान हो गया है कि नोकरी ही नहीं क्या करें ठेला दगाएं तो पुलिस भाले भगा देते हैं भागो यहां से तो मैडम सबसे प्रक्षन खतम करो आरक्षन खतम करो जी या वाट्पजी से आपकर हम क्या है राहुल शर कि धर्मा पूछन मैंने हैं सर का कमा सबसे राइस और धेत्र चाह进行 करन गांडी यह पकुलिसे तौन कर रहा हो हम घ्री परिवार के बात कर रहा हुए गांधी परिवार की परिदा नहीं होते दूसरी बात इसलिए हमारे आपर किसी भी व्यक्ति को चांस मिलता है और बिलकुल बदलते हैं इसमें कोई दो मत नहीं है दूसरी बात जो आपने कहीं बहुत अच्छी बात कहीं है और कॉंगरेस के लोग इसका समर्थन कर रहे हैं और अच्छी बात है पर इनको राहूल गा करते हैं एक बात अभी और एड़ान कर दी नहीं को एक बात में खता है यह एम्स की बात कह रहे हैं जेपी नडडा जी भारतियंता पार्टी के राश्ची अध्यक्शन स्वास्त मंतिरे रहते हुए इसी एमस में आयते बच्चों ने धरना गिया घेर लिया था उनको के ला लेकर माद्यम से मिलता था वहां बैनर लगा हुआ है सुराजगार के किसी भी वैक्टी को लोन नहीं दिया जाएगा जूट परोस्ते पूर उप मुख्यमंतरी उमा भारती जी आये दिन शराब की वेवसारियों के यहां पर पत्तर बाजी कर रही है कुत्ते काटने की समस् मुख्यू नहीं चाहते है तो गौरेंटी करता है लेकर पुराइल नहीं गारंटी कातर इंको बापस करता है मेरा कुनाल जी से एक छोटा सा सवाल है कि अभी यह माईक आप के दर उन्हीं से ले लिए जुमपड़ना जी डिग्वया सिंग जी को टिकेट क्यों नहीं दिया गया भोपाल से अपड़ा जी शेक भाई को मैं बहुत अच्छे से जानता हूं यह अल्प संख्यक बोचा के कारे करता है और वाकरी में दुकान लगाते हैं और मज़े की बात है जब से इन्होंने मुझे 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 मुस्कुरा मुस्कुरा के सड़े संत्रे देने शुरू किया है मैंने क जोस है दोनों दलों में खास वात यह है कि ज्यादा नेता भाजपा के प्रचार में है प्रचार ज्यादा भाजपा का तेज है भाजपा करता गली-गली में यहां आपके कारकम में महाल कांग्रिस का ज्यादा देख रहा है कांग्रिस ही ज्यादा इखटे हैं अच्छा है पढ़िया चुना हो रहा है देखे कौन जित्ता है कुन हरता है एक आखरी सवाल पीछे से लेती हूं बस मैं जी आईज़र आगे आईए सारी मेरत मुस्ते करवाएंगे मेरा ये सवाल था कि आरक्षन जो है उसमें क्रिमी लेयर क्यों नहीं जोड़ा जा रहा है हमारा ये कहना है कि क्रिमी लेयर जोड़ा जाए आर्थिक आधार पे जो मजबूत हो गए है उनको पीछे कर दिया जाए अब अब क्रिमी लेयर के जरिये जो है आरक्षन दिया जाए यह आखरी रिस्पॉंस देखिए जो कमजोर दल है वो आरक्षन को वोट बैंक मानकर चलते हैं और जो ये बात कह रहे हैं इसलिए OBC के विशह में EWS में सुधार करने का काम 70 सालों में किसी ने किया है तो मोधी जी ने किया है इस पस्थ है संविधान को बदलने की कोशिश करने वाले बार-बार 400 सीटों पे बोलने वाले कि संविधान को बदल 400 तो लड़नी रहे और 400 सीटह कस्याइं तो सुन लिया आपने कि भोपाल कि जंता यहां पर क्या कह रही है और लगाता चुनावी एक्समेंस के सफ़र चलते रहेगा आप देखते हैं नुजचीन मादर प्रदेश चाहते हैं